पूछते हैं कि सेंट और सिनर कोई नहीं है अब ये उत्तर अभी उस जो भी सीकर है जिसने प्रस्न करता ने पूछा है उसको मैंने दिया अब उसको आगे और समझने की तैयारी करनी पड़ेगी तब उसको बात समझ में आएगी कि कैसे सेंट और सिनर नहीं है ये तो बात उसके लिए मैंने ओपेनेंट पर छोड़ दी है वो आए फिर प्रस्न उठाए फिर समझे तो वो गिल्ट निकलेगा अंत में जब यही चीज जो अकरता नान डूवर है जो एक कंसेशनेस अपना ही काम कर रही है ये बात जब उसको समझ में आएगी तो जीवन के तमाम गुथियां हल हो जाएगी यानि कि एक ही चेतना है जो कि डिरेक्टर भी है एक्टर भी है और देखने वाला आडियंस भी है जिस पर वो मूवी चलती है वो स्क्रीन भी है प्रोजेक्टर भी है सब कुछ वही चेतना ही है तो ये बात समझनी पड़ेगी जब इतनी बात किसी को समझ में आएगी जिसको समझने के लिए बहुत हमको हर तरब से अपनी समझ को जग जोड़ना पड़ेगा तो दिखेगा कि जब एक ही चेतना का सारा कारव्यापार चल लहा है तो सेंट और सिनर भी उसमें ऐसे ही मूवी में जैसे करेक्टर आते हैं वैसे ही उसमें भी आते हैं तो उनका कोई बहुत ही जिसका काया जाए fundamental role नहीं है यानि कि fundamental उनका criteria नहीं है वो केवल एक time bound किरदार है character है जिसके उपर हमने ही अपने विचारों को अलग तरह से आरोपित किया है प्रोजेक्ट किया है तो वो समझ जवा जाएगी तो विक्तिका गिल्ट जाएगा वो सांथ होगा और वही उसकी मुक्ति होगी यहाँ तक उसको यात्रा करनी पड़ेगी तो प्रशनों के उत्तर देते समय अक्चुल में यह बड़ी tricky सी situation होती है जिसकी जैसी मने दसा भाव दसा उसके हिसाब से उसको वहाँ पर देकर रुख जाना पड़ता है और यह तो अनंत की या जो हमारी fundamental teaching ही है कि एक ही चेतना हर तरफ अपना काम कर रही है द्वैट पर खड़ा हुआ संसार है जो द्वैट पर खड़ा रहेंगे जब वही चेतना सब करा रही है तो व्यक्ति करने वाला नहीं है वो करता नहीं है वो गहरे में बस एक साच्छी है सांतिगट जाती है यही समाधान है इसी को व्यक्ति को समझना है यानि कि वो जिस किसी भी रास्ते से चलना चाहे जैसे भी चलना चाहे अंत में उसको इतनी ही बात समझनी है कि कोई भी व्यक्तिगत करता नहीं है और जब व्यक्तिगत करता नहीं है तो फिर सांती ही सांती है फिर समाधान ही समाधान है इतनी सी बात झाल झाल